Hello everyone, last lecture में हमने देखा था कि कार्टेशियन प्लेन क्या होता है, रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या होता है, ओरिजिन क्या होता है, एक्सिस क्या होता है और कोई भी पॉइंट को हम एक्स वाई फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं कार्टेशियन प्लेन में। आज हम देखेंगे कुछ डिस्टेंस फार्मूलाज, जैसे कि कोई पॉइंट दे रखा है तो उसका ओरिजिन से क्या डिस्टेंस होता है, या फिर अगर हमारे पास दो पॉइंट दे रखा है तो उसका डिस्टेंस कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, तो उसके लिए हम कुछ फॉर्मूला कंक्लूड करेंगे। तो फर्स्ट स्लाइड में हम देख रहे हैं कि distance of a point from a origin, ठीक है। तो अगर लेट्स फॉर एग्जांपल ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और कोई एक पॉइंट दे रखा है यहाँ पे P x comma y, okay. तो हमें कैलकुलेट करना है कि ओ पी का डिस्टेंस क्या होगा, ठीक है। तो ओ पी का डिस्टेंस हमें कैलकुलेट करना है। तो हम ये डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? <clears throat> तो ये जो पॉइंट दे रखा है हमें पी पॉइंट, जहाँ से जिसका डिस्टेंस हमें कैलकुलेट करना है ओरिजिन से ज़ीरो कमा ज़ीरो से, हम इस पॉइंट से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। एक परपेंडिकुलर लाइन हम ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे और सिमिलरली एक परपेंडिकुलर लाइन हम ड्रॉ करेंगे वाई एक्सिस पे भी, ओके। तो जब हम एक्स एक्सिस पे ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो हमें पता है कि ये लाइन कहाँ मीट करेगा एक्स एक्सिस पे, क्योंकि एक्स तो कांस्टेंट होगा, एक्स तो हमेशा कांस्टेंट होगा इस लाइन पे, और वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, ज़ीरो होगा। हमने देखा था लास्ट लेक्चर में कि कोई भी पॉइंट जो एक्स एक्सिस पे होगा उसका कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा ज़ीरो के फॉर्म में होगा, ठीक है। वैसे ही अगर पी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे वाई एक्सिस पे तो उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, ज़ीरो कॉमा वाई, ठीक है, क्योंकि वाई तो कांस्टेंट होगा इसका, बट जो एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट होगा यहाँ पे वो ज़ीरो होगा, ठीक है। तो अब हम देख सकते हैं कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं पी से एक्स एक्सिस पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, जिसका अगर इसे हम ओ मान रहे हैं और इसे ए मान रहे हैं, ठीक है। तो ओ पी हमारा क्या हो जाएगा, ये हाइपोटेन्यूस हो जाएगा, पी ए क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, और ओ ए क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, <clears throat> सॉरी, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि परपेंडिकुलर जो है उसका डिस्टेंस तो हमें पता है, ये जो सेम होगा, ये डिस्टेंस क्या है हमारा, ये डिस्टेंस तो वाई है कि कोई भी पॉइंट अगर वाई एक्सिस पे ज़ीरो कमा वाई के फॉर्म में हो तो उसका डिस्टेंस ज़ीरो से क्या हो जाएगा, जितना यूनिट हमें यहाँ से यहाँ चलना हो तो वाई यूनिट हमें चलना होगा, ठीक है। तो ये लेंथ और ये लेंथ पैरेलल है, तो ये परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर का भी लेंथ क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ठीक है। और सिमिलरली ये जो लेंथ है हमारा, ये लेंथ क्या होगा, ये लेंथ तो सिंपल है हमें कैलकुलेट करना, एक्स लेंथ होगा, ठीक है।
क्योंकि ओरिजिन से हमें एक्स यूनिट राइट साइड चलना है यहाँ तक पहुँचने के लिए, ठीक है। अब हमें, अब हम यहाँ पे अगर हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल हो तो हमें पता है कि हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर सकते हैं। कोई भी अगर हाइपोटेनियस का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो हमें पता है यूजिंग, पता है कि पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है। हाइपोटेनियस क्या है हमारा, ओपी, ओपी का ही लेंथ हमें कैलकुलेट करना था, ठीक है। तो ओपी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, पी ए का होल स्क्वायर प्लस ओ ए का होल स्क्वायर, ठीक है। और पी ए का लेंथ क्या है, पी ए का लेंथ हम देख चुके हैं कि पी ए का लेंथ है वाई स्क्वायर और ओ ए का लेंथ क्या है, एक्स स्क्वायर, ओके। तो ओ पी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, X square plus Y square. अगर ओ पी का एग्जैक्ट लेंथ हमें देखना है तो ये हो जाएगा under root of X square plus Y square, okay. तो कोई भी पॉइंट अगर एक्स वाई के फॉर्म में दे रखा है और उसका डिस्टेंस हमें कैलकुलेट करना है ओरिजिन से, तो हम डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल देखते हैं कि अगर पी का वैल्यू थ्री कॉमा फोर होता तो फिर क्या डिस्टेंस होता इस पॉइंट का ओरिजिन से, तो हम डायरेक्टली इस फॉर्मूला में पुट कर देते तो क्या हो जाता, ओ पी का length O P equals to three square plus four square equals to under root of nine plus sixteen equals to under root of twenty five. तो लेंथ क्या हो जाता है, फाइव यूनिट, ओके। अब हम देखते हैं कि अगर दो पॉइंट दे रखा है तो उसके बीच का डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो लेट्स फॉर एग्जांपल ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है और एक पॉइंट दे रखा है हमें पी और क्यू के फॉर्म में। इसका कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वन वाई वन और इसका कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स टू वाई टू। इन दोनों के बीच के हमें डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो हमारा गोल क्या है, to calculate the distance, calculate the distance between P and Q, जिसका कोऑर्डिनेट हमें दे रखा है एक्स वन वाई वन और इसका x two y two, okay. तो हम सेम कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे यहाँ पे भी, पी से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे एक्स एक्सिस पे, तो हमें पता है कि इसका जो कोऑर्डिनेट होगा एक्स वन कॉमा ज़ीरो होगा। कोई भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल है तो उसका एक्स तो कांस्टेंट होगा, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स वन हो जाएगा और वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे मीट कर रहा है, ठीक है। सिमिलरली हम क्यू से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, एक्स एक्सिस पे, इसका भी ये भी लाइन पैरेलल है वाई एक्सिस से, तो इसका भी एक्स का एक्स का वैल्यू कांस्टेंट होगा, तो एक्स टू कॉमा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इसे हम मान सकते हैं कोई पॉइंट मान रहे हैं हम, जैसे ए और बी मान लिया, ओके। अब हम क्या करते हैं कि पी जो पॉइंट है वहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं क्यू बी पे। तो एक परपेंडिकुलर लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं क्यू बी पे, ओके। तो अगर ये परपेंडिकुलर लाइन है तो ये 90 डिग्री हो गया, ठीक है, और यहाँ पे मीट कर रहा है, आर पे मीट कर रहा है, लेट्स फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि हम अगेन एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म कर पा रहे हैं आर पे, ठीक है। तो ये पी क्यू आर जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल है और अगेन हमें हाइपोटेनियस का वैल्यू निकालना है। हाइपोटेनियस का वैल्यू निकालना है, यहाँ पे हाइपोटेनियस हो जाएगा, ये बेस हम मान सकते हैं और ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि आर का कोऑर्डिनेट क्या होगा, ठीक है। एक्स पी का कोऑर्डिनेट हमें पता है, क्यू का कोऑर्डिनेट पता है, आर का कोऑर्डिनेट निकालना है। तो हमें पता है कि ये जो लाइन है क्यू बी, ये पैरेलल है वाई एक्सिस से। अगर कोई भी लाइन पैरेलल हो वाई एक्सिस से तो उसका एक्स कांस्टेंट होगा, तो ये एक्स टू हो जाएगा, ठीक है। और हम पी आर देख रहे हैं, ये लाइन एक्स एक्सिस से पैरेलल है, अगर एक्स एक्सिस से पैरेलल हो तो उसका वाई कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, वाई वन, यहाँ पे वाई वन है इसलिए इसका भी वैल्यू वाई वन हो गया, ठीक है। अब हमें देखना है कि अगर फिर से हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर रहे हैं, यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर हो जाएगा। और हाइपोटेनियस क्या है हमारा, पी क्यू है, तो पी क्यू का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर क्या है, क्यू आर का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर पी आर का स्क्वायर हो जाएगा। अब हमें निकालना है कि क्यू आर का लेंथ क्या है। अगर हमें क्यू आर का लेंथ देखना हो, ये लेंथ है क्यू आर का, तो हमें देख पता है कि यहाँ पे एक्स तो कांस्टेंट है, सिर्फ वाई मूव कर रहा है और वाई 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 टू से वाई वन मूव कर रहा है, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, Y two minus Y one, ठीक है। तो ये हो गया Y two minus Y one. और हमें देखना है कि फिर पी आर का लेंथ क्या है, पी आर का लेंथ, तो पी आर का लेंथ हमें पता है, यहाँ पे भी सिर्फ एक्स मूव कर रहा है, एक्स टू से एक्स वन तक और एक्स वन से एक्स टू तक आप मान सकते हो, ठीक है। तो इसका लेंथ क्या हो जाएगा, X two minus X one. और ये दोनों वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट कर रहे हैं, जो पहला इक्वेशन है हमारा, इसमें अगर हम डाल रहे हैं वैल्यूज़ को, तो ये क्या हो जाएगा, Y two minus Y one का whole square plus X two minus X one का होल स्क्वायर, ओके। और अगर मुझे ये तो लेंथ का स्क्वायर हो गया, अगर सिर्फ लेंथ निकालना है तो पी क्यू का लेंथ क्या हो जाएगा, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ओके। आप ये Distance formula को मेमोराइज कर सकते हो। Thank you.